जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि 22 मार्च से 30 मार्च तक चैत्र नवरात्रि आरंभ हो रहे हैं और इन नवरात्रि के दौरान पाँच राशि ऐसी हैं जिनकी वाकई में किस्मत खुलने वाली है और अगर माता की कृपा रही तो ये पाँचों राशियाँ अपनी हर मनोकामना से पूर्ण हो जाएँगी। देखिए, चैत्र नवरात्रि पर मीन राशि में पाँच ग्रह गुरु, सूर्य, चंद्रमा, बुध और नेपच्यून यानी वरुण एक साथ विराजमान होंगे और बनाएँगे एक महासंयोग। इससे इन पाँच राशियों की किस्मत खुलेगी और इस समय कुछ विशेष संयोग बनेंगे, जिसमें पहला है बुधादित्य योग, दूसरा है गजकेसरी योग और तीसरा है हंस योग। तो चलिए देखते हैं कि वो कौन सी पाँच राशियाँ हैं जिनके भाग्य खुलने वाले हैं या जिनकी किस्मत बनने वाली है। पहला नाम आता है मिथुन राशि का, जिसमें कि इस दौरान करियर के अच्छे मौके मिलेंगे, व्यापार में लाभ होगा, घर परिवार में शुभ समाचार आएँगे और आपसी पारिवारिक संबंध बहुत ही मधुर रहेंगे। दूसरी राशि है कर्क राशि। कर्क राशि में नौकरी में तरक्की के अवसर हैं, आय में वृद्धि के अवसर हैं, भाई बहनों का पूरा सहयोग मिलेगा और आर्थिक स्थिति में बहुत अधिक सुधार होगा। तीसरी राशि आती है कन्या राशि, जिसमें संपत्ति खरीदने के योग बनेंगे, करियर व कारोबार में वृद्धि होगी, लंबे समय से रुके हुए आपके जो भी काम हैं जो नहीं बन पा रहे थे उनके बनने का योग होगा और महिलाएँ इस दौरान सोना भी खरीद सकती हैं। चौथी राशि आती है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि में देखिए, व्यापार में फायदा होगा, रुके काम पूर्ण होंगे, आर्थिक दशा में सकारात्मक परिवर्तन होगा, विवाह संबंधी योग, जो कि जिन लोगों का विवाह संबंधी योग जो इस राशि के जातक हैं लंबे समय से नहीं बन पा रहा है, उनके विवाह संबंधी योग बनने का कार्य भी आरंभ होने की पूर्ण संभावना है। निवेश के लिए ये एक बहुत ही अच्छा समय है, परंतु खर्च पर नियंत्रण रखें। पांचवी राशि आती है मीन राशि। चूंकि ये महासंयोग मीन राशि में ही बन रहा है, इसलिए इस राशि को बहुत ही विशेष अवसर हैं, जिसमें नौकरी का अवसर है, आय में वृद्धि का अवसर है, आय के स्रोत बढ़ेंगे, व्यापारिक दृष्टि से तो राजयोग पड़ेगा। अब आपको करना क्या है, देखिए, सबसे पहली चीज़ माँ के कलश की स्थापना करके नियमित दुर्गा सप्तशती से माँ के सभी रूपों की वंदना करिए, आरती करिए और प्रसाद को वितरण करिए। दूसरी चीज़, प्रतिदिन पूजन करने से पहले एक अंजुल गंगा जल अवश्य पी लें, जिससे आपकी पूरी शुद्धि हो जाए। तीसरी चीज़, प्रतिदिन माँ से स्वयं व परिवार के लिए उनका आशीर्वाद और संरक्षण मांगें। कोई भौतिक वस्तु ना मांगे, क्योंकि माँ का आशीर्वाद और संरक्षण मिल गया तो आपको सब कुछ मिल गया। और लास्ट में नवमी के दिन, जब नवमी आएगी उस दिन आपको नौ चुनरी, नौ सिंदूर की डिब्बी, नौ लौंग माँ के मंदिर में अवश्य चढ़ाएँ। और आप फिर देखेंगे कि इस नवरात्रि में ही आपके जीवन में कितने अधिक परिवर्तन आने शुरू हो जाएंगे और आपकी सोच कितनी सकारात्मक होती चली जाएगी। आप अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा, आपको पसंद आया तो इसको सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और कमेंट बॉक्स में जाकर जय माँ दुर्गे अवश्य लिखिए।